देश में अगले साल होने वाले विधान सभा चुनाव से पहले बीजेपी कई राज्यों में नेत्रत्व परिवर्तन कर चुकी है पार्टी का कहना है कि ये हमारी रणनीती है लेकिन विपक्षी दल इसे हार का डर बता रही है वही आज शिफ सेना ने भी अपने मुख पत्र में बीजेपी के सीम बदलने पर तंच कसा है जिसे लेकर बीजेपी में बगावत का दौर बढ़ सकता है राजनीती की प्रियोग शाला में बीजेपी नय नय प्रियोग कर एक बार फिर आगामे विधान सभा चुनाओं में जीत के सपने देख रही है यही वज़ा है कि बीजेपी ने करनाटक से लेकर उत्राखंड और गुजरात में सीम का चेहरा ही बदल डाला लेकिन इस नेत्रित्व परिवर्तन को लेकर बीजेपी विपक्ष के निशाने पर आ गई है शिप सेना ने अपने मुखपत्र सामना के जरिये बीजेपी पर जबरदस्त तंज कसा है सामना में छपे लेक में कहा गया है कि जेपी नड़ा को बीजेपी का राश्ट्री अध्यक्ष बनाये जाने के बाद से पार्टी में लगातार बदलाव हो रहे हैं पृधान मंत्री नरेंद्र मोदी के मन में जो है वो जेपी नड़ा के जरिये करवाया जा रहा है नड़ा के ही जरिये उत्राखंड और करनाटक के मुख्यमंत्री बदले गए गुजरात का मुख्यमंत्री भी एक जटके में बदल दिया गया मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल पहली बार ही विधायक बनने वाले नेता हैं लेकिन अब मोदी और नड़ा ने ऐसा जटका दिया है कि राजनिती में कुछ भी असंभाव नहीं है सीएम बदलने पर तंजकसने के साथ साथ शिब सेना ने नितिन पटेल के सहारे बीजेपी की बगावत को भी हवा दी है विपकशी पाटी की ओर से कहा गया है कि नितिन पटेल सहित सभी पुराने और प्रसिद्ध लोगों को निकाल कर मोदी और नड़ा ने गुजरात में नया दाउं रचा है नितिन पटेल मुखे मंतरी पद के प्रबल दाबेदार थे वो गुजरात में पाटिदार समाज के महत्वपूर्ण नेता है और पाटिदार समाज में उनका वजन है लेकिन अब बीजेपी ने नितिन पटेल को नाराज कर दिया है जिसकी कीमत आने वाले चुनाओ में बीजेपी को चुकानी पड़ेगी अब शिर्सेना ने तो बीजेपी की हार की भविश्वानी कर दी है लेकिन ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या बीजेपी के हाथ हार लगेगी या जी डीबिलाइब की रिपोर्ट